प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी हैं कॉंग्रेस को आड़े हातों ले रहे थे तो देखिए विदेश में जाकर कैम्परिज में राहूल गांधी ने क्या क्या पेगेसिस में मेरी जासूसी करवाई गई फोन में क्या था जो आपने नहीं सौपा किंद्रू ये मंत्रू अंड प्रत्यारोप हो रहा है तो अंड़ाग ठाकुर ने जवाब दिया कि सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास की हमारी सरकार है लोगतांत्रिक धाचे में तोड़ फोड़ हो रही है यानि कि इस धाचे को तोड़ रहे हैं मोधी संस्थाओं पर कॉंग्रेसी प्रेश्ण परिध के लिए पिटी Crispy आड खाचे को पर लिए? अवया प्रेश का विस मैं यलांश पाचे हम समयन अफरूंपर लाइब धनीजिदिरी प्रेशनीं तोड़्दीर 화 मेंने सबक engagements, on the phone, on difficulties of the तुछ विए पेगसीस पे राहूल गांदी जी क्या मजबूरी थी कि उनने अपना मुबाइल फोन जमा नहीं करवाया और वो नेता जो भ्रहष्टाचार के चलते बेल पर है ऐसा क्या था उनके मुबाइल फोन पे जो उनको अपना छिपाने अक्की जरूरत थी वो और अन्यनेताओं ने अपना मुबाइल फोन क्यो जमा नहीं करवाया Everybody knows, and it's been in the news a lot, that Indian democracy is under pressure, is under attack, right? I'm an opposition leader in India and we are navigating that space. What's happening? The institutional framework, which is required for a democracy, democracy, parliament, the free press, the judiciary, just the idea of mobilization, just the idea of moving around, these are all getting constrained. बार बार जूट बोलना, विदेशी धर्ती का इस्तमाल करना, विदेशी दोस्तों का, विदेशी जन्सियों का इस्तमाल करना, ये आदत सी बन गई है और भारत को बदनाम करने की आदत बन गई है. ये नफरत राहूल गांदी जी की पर्धानमंत्री के खिलाफ तो हो सकती है. लेकिन देश को बदनाम करने की आदत बार बार, जो विदेशी धर्ती से होती है, कभी विदेशी दोस्तों के माध्यम से होती है. ये अपने आप में प्रशन चिन खड़ा करता है कि कॉंडर्स का अजंडा है. तो ये रिष्च्ट आप देशी अपने लागे गाणने की आफ रहा आप में का विदेशी की आप लूस्तों के अपने प्रशन निया करता है. अनकी बातों का कया गहना? उनकी सुनिंगे एक ये एक जगे अटक गई है. उनको थोड़ा सा आगे बढ़ने की जरूरत है